नमस्कार दोस्तों, zaika special में एक बार फिर से स्वागत है एक नई रेसिपी के साथ में। तो आज लेके आई हूँ मैं मेथी मसाला पनीर की रेसिपी जो आप सबको बहुत ही पसंद आने वाली है। और वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। तो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हमने ना पनीर लिया है, तो पनीर आप अपने ज़्यादा कम या ज़्यादा अपने हिसाब से ले सकते हो। और यहाँ पर हमने ना इसे बीच से कट लगा रही हूँ। तो इस तरह से ना हमें लंबे स्लाइसेस में इसे काट लेना है। बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा, जिससे कि ना नई रेसिपी की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सकेगी। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ ना मेरी रेसिपी को शेयर करिए। और ये देख सकते हैं कि कितना अच्छे से ना यहाँ पे काफ़ी आसानी से ना ये कट जाता है। पनीर जो है काफ़ी सॉफ्ट होता है, तो इसलिए काटने में बिल्कुल भी परेशानी नहीं होती है। और तेल को हमने गर्म कर लिया है। दो यहाँ पे ना हमने बड़े साइज़ का प्याज लिया है, तो इसे डालकर इस तरह से नॉर्मल स्लाइस में हमने काट लिया है। और गुलाबी कलर आने तक हमें इसे फ्राई करना है। तो आराम से इस तरह से चलाते हुए ही फ्राई करके हम इसे निकाल लेंगे। तो देख सकते हैं कितना अच्छा गोल्डन कलर आ गया है। और ये जैसे जैसे ठंडा होता है ना थोड़ा सा और इस ये क्रिस्पी हो जाता है। इस तेल का यूज़ ना हम बाकी सब्जियों बनाने के लिए भी करने वाले हैं। तो यहाँ पे एक कप हमने दही का इस्तेमाल किया है, काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, काली मिर्च पाउडर, नमक स्वाद अनुसार, गरम मसाला, रोस्टेड जीरा पाउडर, रोस्टेड हमने यहाँ पे एक चम्मच मेथी लिया है जिसे हाथों से क्रश करके डाल लेंगे। और पनीर को हम ना मैरिनेट करने वाले हैं। तो जो हमने फ्राई करके प्याज को रखा था ना, तो आधा प्याज हमने इसमें डाला है मैरिनेट करने के समय, और आधा प्याज हम मसालों के टाइम में यूज करेंगे। तो इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लिया हमने, पनीर को डाल लेंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स करके और मैरिनेट करके हम इसे पाँच से दस मिनट के लिए रखेंगे। अगर टाइम नहीं है ना तो आप तुरंत भी इसे बना सकते हो। आप किसी भी, जब आप मैरिनेट कर रहे हो ना तो बड़े बर्तन का इस्तेमाल करें, इससे काफ़ी आसानी से ना मैरिनेट करने में बनता है। तो ये देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से हमने मैरिनेट कर लिया है। दस मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रखेंगे। उसी तेल को आधा हमने कर लिया है और जीरा, खरी लाल मिर्च डाली हूँ, प्याज डाली हूँ, अदरक लहसुन का पेस्ट सभी को डालकर मसालों को थोड़ा सा भून लेंगे, पका लेंगे अदरक लहसुन को। तो इस तेल में ना बनाने से जिसमें हमने फ्राई किया था उसी तेल में बनाई हूँ, थोड़े से कम कर कर, जिससे टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। धनिया पाउडर, नमक स्वाद अनुसार, तीखे के लिए लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर और यहाँ पे एक बड़े साइज़ का टमाटर को ना हमने ना इसका पेस्ट तैयार कर लिया है बनाकर। तो इस तरह से डालकर और सभी को हमें पकाना है। तो मसालों को काफ़ी अच्छे से भून लेंगे जब तक कि वो तेल छोड़ना शुरू ना कर दे। पहले से ही जैसे तेल जो हमने यूज किया है ना, फ्राई किया हुआ, उससे टेस्ट ना इस सब्ज़ी का बहुत ही बढ़िया आता है। तो जब भी आप तेल प्याज को फ्राई किसी चीज़ के लिए भी करते हो ना तो उस तेल का यूज़ ज़रूर आप सब्जियों में करें। और जो हमने मैरिनेट करके ना पनीर को रखा था उसे डालकर और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक से दो मिनट के लिए बस पकाना है, क्योंकि पनीर जो होते हैं काफ़ी सॉफ्ट होते हैं और मसाले भी बहुत आसानी से तुरंत पक जाते हैं।
तो ये देख सकते हैं काफ़ी कलर चेंज हो गया है, मसाले भी अच्छे से पक गए हैं। और अब मैं इसमें बारीक कटी हुई मेथी और बारीक कटी हुई ना पालक डालूँगी और अच्छे से फिर से इसे हम मिक्स कर लेंगे पनीर के साथ में। तो बस थोड़े से सॉफ्ट होने के बाद में एक से दो मिनट में ना ये सब्ज़ी बस तैयार होने वाला होता है। बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। पालक और मेथी को डालने के बाद में बहुत जल्दी ये तैयार हो जाता है सब्ज़ी। तो इस तरह से यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से ये दिख रहा है ना, बिल्कुल तैयार है, सॉफ्ट हो गया है। बाकी चीज़ों को हम ऐड कर लेते हैं, गरम मसाला और यहाँ पे हमने घर की मलाई का इस्तेमाल किया है। आप क्रीम जो होता है ना मार्केट वाला अमूल क्रीम, उसका इस्तेमाल कर सकते हो। अच्छे से सभी को मिक्स कर लेंगे, बस एक मिनट के लिए फिर से हम पका लेंगे। तो इस तरह से ना Methi Paneer Masala जो है बनकर तैयार है। तब तक के लिए इसे ट्राई करें। फिर से मिलती हूँ। Thank you, bye.